लास्ट लेक्चर के अंदर हम लोगों ने बात करी थी कि current transformer दो तरीके के थे, प्रोटेक्शन और मेजरमेंट टाइप, ठीक है। मैंने आपको बताया था कि प्रोटेक्शन टाइप और मेजरमेंट टाइप दोनों जो है इनके डिज़ाइन में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है। सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज़, प्रोटेक्शन टाइप जो होंगे ये हाई एक्यूरेसी देंगे, लेकिन कब देंगे हाई एक्यूरेसी? जब हाई करंट चल रहा होगा, मतलब फॉल्ट करंट जब होगा, यानी कि twenty to thirty times of the rated current. वहीं पे जो मेजरमेंट सीटी थे ये अपनी हाई एक्यूरेसी दे रहे थे जब हम लोग नॉर्मल यानी कि रेटेड करंट के आसपास हम लोग काम कर रहे थे। तो that is the difference. हमने यहाँ पे इनकी डिज़ाइन कंसिडरेशन भी देखी थी, मेजरमेंट टाइप सीटी की और प्रोटेक्टिव टाइप सीटी की। मैंने एक चीज़ आपको बहुत इंपॉर्टेंट एक पार्ट बताया था कि अगर कोई आपसे पूछ ले कि अगर हम इन दोनों को आपस में रिप्लेस कर दें तो क्या होगा, तो ध्यान रखना अगर दोनों को रिप्लेस कर दोगे तो दोनों ही की दोनों एरर क्रिएट करेंगे। क्यों? क्योंकि अगर प्रोटेक्शन टाइप सीटी से तुम मेजरमेंट परफॉर्म करोगे तो वहाँ पे वो एरर देगा क्योंकि नॉर्मल रेटेड करंट पे चल रहा होगा, और मेजरमेंट टाइप सीटी को जब प्रोटेक्शन के लिए यूज़ करोगे तो वहाँ पे वो दिक्कत करेगा, एरर देगा और साथ ही साथ सेचुरेट हो जाएगा या फिर उसका एमीटर वाइंडिंग चल जाएगी अगर सेचुरेट नहीं होगा, ठीक है। तो these are the major problem जो कि हमारे साथ देखी जाएंगी। अब एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि मेजरमेंट सीटी हो चाहे प्रोटेक्टिव सीटी हो, दोनों की दोनों सब स्टेशन में लगे होते हैं, ठीक है, हम लोगों ने लगा रखे होते हैं। अब अगर वहाँ पे ओवर वोल्टेज या सर्ज जैसी कोई प्रॉब्लम आई, फॉल्ट हुआ, बिजली गिर गई, किसी भी वजह से सर्ज आ गया, तो ऐसे केस में प्रोटेक्टिव टाइप सीटी तो बहुत ही सही है, उसको तो कोई दिक्कत ही नहीं क्योंकि वो बना ही है इसी काम के लिए। लेकिन जो मेजरमेंट सीटी है वो तो दिक्कत करेगा ना। तो उसके ऊपर आज हम लोग चर्चा करेंगे कि कैसे ओवर करंट ऑपरेशन परफॉर्म होता है सीटी के अंदर, ठीक है। तो जरा इसको देखते हैं, प्रॉब्लम समझते हैं और डिटेल में। प्रॉब्लम समझो बहुत डिटेल में, मैंने पूरा बना के रखा है, डायग्राम के थ्रू समझाता हूँ आपको। मान के चलते हैं सर्ज आ गया। अब सर्ज क्या होता है? सर्ज होता है मतलब इंपल्सिव ओवर वोल्टेज, ठीक है। ये इसको हम लोग आ, अभी जब आगे एक ट्रैवलिंग वेव की सीरीज शुरू करने वाला हूँ मैं, वहाँ पे हम लोग इसको डिटेल में चर्चा करेंगे। तो सर्ज मान के अभी इतना मान के चलो कि हाई ओवर वोल्टेज जो होते हैं, इंपल्सिव ओवर वोल्टेज, वो उसको सर्ज कह देते हैं, ठीक है। तो सर्ज वोल्टेज या करंट कोई भी चीज़ हो सकती है या दोनों के दोनों कॉम्बिनेशन में हो सकते हैं, ठीक है। तो अगर मान के चलते हैं सर्ज करंट आ गया, ठीक है, अब ये फॉल्ट की वजह से, लाइटनिंग की वजह से, तो ये अगर पास होगा प्रोटेक्शन टाइप सीटी से, ठीक है, तो ये प्रोटेक्शन टाइप रेड कलर से जो मैंने बना रखा है, this is your protection type CT, तो इसको पीसीटी कह देते हैं। आगे मैं इसी शॉर्ट फॉर्म का इस्तेमाल करूंगा क्योंकि बहुत बड़ा वर्ड हो रहा है। तो पीसीटी का मतलब प्रोटेक्शन टाइप सीटी, और ये जो ग्रीन कलर का बनाया हुआ है ये मेजरमेंट टाइप सीटी है, तो इसे एमसीटी कह देते हैं, ठीक है, सिंपल ही है। अब देखो ये दोनों के दोनों सेम लाइन में लगे होंगे, ठीक है। अब अगर मान के चलते हैं फॉल्ट आया या सर्ज आया, तो ऐसे केस में ये वाला जो प्रोटेक्शन पीसीटी है ये तो बहुत ही खुश होगा क्योंकि ये तो बना इसी काम के लिए है, इसको इसी काम के लिए ट्रेन करा गया है। तो ये क्या होगा, सीटी शुड ऑपरेट होगा विद मिनिमम एरर, मतलब एरर भी कम देगा और मस्त से रिले को बता देगा कि भैया दिक्कत हो गई है। पर रिले बताएगा, रिले फिर ट्रिप सिग्नल जनरेट करेगी और उसके बाद सर्किट ब्रेकर तक जाएगा। इस पूरे प्रोसेस में थोड़ा टाइम तो लगेगा ना, उतनी देर तक जो सर्ज या फॉल्ट आया है वो इस मेजरमेंट टाइप सीटी से भी तो पास होगा। अब मेजरमेंट टाइप सीटी से अगर ये पास होगा तो हम ये जानते हैं कि इनका फॉर एग्जांपल four hundred is to five का है, ठीक है, यानी कि अगर 400 एम्पियर करंट जो कि रेटेड वैल्यू है, ठीक है, रेटेड करंट वैल्यू है, अगर उतना करंट फ्लो होगा तो एमीटर के पास 5 एम्पियर ये भेजेगा, ठीक है। लेकिन हम जानते हैं कि जब भी सर्ज आता है या फॉल्ट आता है, लास्ट लेक्चर मैंने बताया था, तो करंट की वैल्यू 10 टू 20 टाइम्स या 50 टाइम्स तक इंक्रीज हो जाती है। अब अगर 10 गुना मान के चलते हैं, सबसे छोटा केस ले लेते हैं, 10 गुना फॉल्ट करंट आया सर्ज की वजह से, तो ऐसे केस में जो रेटेड वैल्यू है उससे 10 गुना करंट ज़्यादा आएगा, यानी कि 400 की जगह 4000 एम्पेयर करंट फ्लो करेगा। और ये जो 5 एम्पेयर है इसकी जगह सेकेंडरी साइड में पाँच पचास एम्पेयर करंट आ जाएगा। ना जैसे ही 50 एम्पेयर करंट आएगा, ये जो एमीटर है ये क्या होगा, ये जल जाएगा। समझ में आ रही बात ये, क्लियर हो रहा है यहाँ पे। So that is a major issue. यानी कि अगर हम लोग नॉर्मली सीटी को, यानी कि सेम कोर वाले सीटी को लगा देते हैं दोनों जगहों पे, ठीक है, एक ऐसा सीटी लगा देते हैं मेजरमेंट टाइप, तो अगर हम उसको स्पेशली डिज़ाइन ना करें तो जैसी सर्ज आएगा वो सीटी तो तुम्हारा जल के राख हो जाएगा, क्योंकि उसका काम है जस्ट आगे पावर भेज देना मेजरमेंट के लिए। तो यार इस प्रॉब्लम को कैसे टैकल करा जाए, समझ में आ रही है। तो इसको हम देखते हैं कि डिज़ाइन मैंडेट क्या होने चाहिए। तो हम क्या चाहते हैं, हम ये चाहते हैं कि भैया जिस समय नॉर्मल रेटेड करंट सिस्टम में फ्लो करे, नॉर्मल करंट आ रहा हो, उस समय तो हमारा जो मेजरमेंट टाइप सी टी है, एम सी टी, वो सारा करंट सेकेंडरी में भेजे और एमीटर बढ़िया से फर्स्ट क्लास मेजर कर ले। चार सौ इस टू पाँच का ले ले रहे हैं तो 400 अगर रेटेड करंट आ रही है तो यहाँ पे 5 एम्पेयर करंट भेज दे। लेकिन जैसे ही फॉल्ट और सर्ज आए, फॉल्ट सर्ज कोई भी वजह से सर्ज आए, तो ऐसे केस में क्या होगा, करंट की वैल्यू चार हज़-, चार सौ से लेके चार हज़ार तक पहुंच जाएगी ड्यू टू फॉल्ट। ना ऐसे एक्सट्रीम केसेस में क्या होगा, ये जो हमारा सीटी है इसकी कोर हम इस स्पेशल एक तरीके से डिज़ाइन करें या एक स्पेशल कोर लें कि कोर हमारी सेचुरेट कर जाए, ठीक है, बात समझ में आ रही है ना। कोर सेचुरेट करने से क्या फ़ायदा होगा, कोर सेचुरेट करने से ये होगा कि अगर एक बार कोर सेचुरेट कर गई तो वो ये जो इनपुट आ रहा है इसको आउटपुट में ट्रेस नहीं करेगी और हमारा एमीटर जो है वो बच जाएगा। So that is an important design mandate, समझ में आ रहा है। तो जो मेजरमेंट टाइप सीटी होते हैं उनके अंदर हमें स्पेशल टाइप की कोर लगानी पड़ती है जो रेटेड वैल्यू तक तो कोई दिक्कत ना हो, लेकिन जैसे ही इनके अंदर 10 टू 20 टाइम्स तक लगभग फॉल्ट करंट जैसी पहुंचे तो ये क्या हो, इनकी कोर सेचुरेट हो जाए। कोर सेचुरेट का मतलब कि जो इनपुट में कोई भी तमाशा करते रहो, आउटपुट में कुछ खास नहीं मिलेगा। समझ में आ रही बात है, आउटपुट तुम्हारा कोई खास इनपुट मतलब हमें आउटपुट में कुछ भी नहीं मिलेगा इतना हाई। समझ में आ रहा है क्यों? इसको ऐसे देख सकते हो, मान के चलते हैं ये आई इनपुट, अब ये है रेटेड वैल्यू, इसके लिए तो ठीक था, लेकिन इतनी हाई वैल्यू गई है तो आउटपुट क्या मिलेगा, आउटपुट मुझे जो ट्रेस होगा बस इतना ही होगा, ठीक है। और यहाँ पे हमारी कोर जो होगी वो सेचुरेट हो जाएगी ऐसे करके। समझ में आ रही बात है, तो कोर हमारी सेचुरेट हो जाएगी। So this is the function of core saturation. ये जो फ्लैट टॉप देख रहे हो ये क्या दिखा रहा है, कोर सेचुरेट हो गई है। अब इस टाइम पीरियड में कोई भी हम वेवफॉर्म यानी कि ये पूरा का पूरा मैग्नीट्यूड जो है वो हम ट्रेस ही नहीं करेंगे आगे की तरफ, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पे। तो यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि ऐसा कोर मटेरियल कौन सा लेंगे। तो भाई दो तरीके कोर मटेरियल का हम इस्तेमाल करते हैं। एक करते हैं हम इस्तेमाल प्रोटेक्शन टाइप सीटी के लिए, यानी कि इसके लिए। तो प्रोटेक्शन टाइप सीटी अगर हम बात कर लें तो यहाँ पे जो हम लोग कोर मटेरियल लेंगे, देख सकते हो उसकी खास बात क्या होगी कि ये जो प्रोटेक्शन टाइप सीटी, हाँ ये वाला जो है ये shows non linear region of the PCT, ठीक है, समझ में आ रहा है, इस बात को समझो कौन सा लेंगे कर्व। तो ऐसा, ऐसा मटेरियल हम लोग लेंगे जो जिसका लीनियर पॉइंट बड़ी देर तक लीनियरिटी मेंटेन रखे, समझ में आ रही बात ये, और बहुत ही हाई जब हमारा एक्साइटिंग करंट पहुंच जाए तब जाके ये सैचुरेट हो। वहीं पे जो मेजरमेंट टाइप सीटी है ये कैसा लोगे, ये ऐसा लेंगे कि रेटेड वैल्यू तक तो ये लीनियर they, this is rated value, ठीक है, ये रेटेड वैल्यू है, तो रेटेड वैल्यू तक तो ये लीनियरली परफॉर्म करे, लेकिन जैसी करंट लीनियर को पार करे, ठीक है, तो तुरंत ही ये सीटी जो है वो सैचुरेट हो जाए। देख सकते हो। तो प्रोटेक्शन टाइप सीटी की खास बात क्या है, ये सैचुरेट होगा बहुत ही हाई एक्साइटिंग करंट, जब बहुत ज़्यादा करंट फ्लो करेगी तब जाके, समझ में आ रहा है। तो और जो नॉर्मल तुम्हारा सीटी है यानी कि मेजरमेंट टाइप सीटी लोगे, इसकी कोर क्या होगी कि ये रेटेड वैल्यू तक तो लीनियर रीजन में रहेगी, लेकिन जैसी रेटेड वैल्यू पार करोगे तुरंत ही कोर इसकी सैचुरेट हो जाए। तो यही तो हम चाहते थे कि जो नॉर्मल तुम्हारा मेजरमेंट टाइप सीटी है ये रेटेड वैल्यू के आसपास तक तो नॉर्मल ऑपरेट करे, लेकिन जैसे ही हम रेटेड को पार करें तो ये क्या हो, सैचुरेट हो जाए। तो देखो ये कर्व ऐसा दे रखा है, ठीक है। अभी मैं बताऊंगा आगे कौन सा मटेरियल है, चिंता मत करो, इस कर्व को बहुत ध्यान से समझते हैं, ठीक है। अब देखो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे जो मैं दिखाना चाहता हूँ, सबसे पहले बात देख लेते हैं यहाँ पे एंकल पॉइंट वोल्टेज, ये क्या होता है, ये काफ़ी पूछा जाता है। ये जो एंकल पॉइंट वोल्टेज है ये एग्जिस्ट करता है प्रोटेक्टिव टाइप सीटी कोर के अंदर, यानी कि जो हम प्रोटेक्शन के लिए ले रहे हैं। इसके लिए हम कौन सी कोर ले रहे हैं, जो बहुत देर तक लीनियर रहे, यानी कि twenty to thirty times of full load current, rated current, इस पूरे सिनारियो में ये लीनियर रहे। यही तो हम चाहते हैं, तभी तो प्रोटेक्शन टाइप ले रहे हैं। तो इस, इस टाइप की अगर कोर लेते हो तो ये तो अच्छी बात है कि भाई बहुत देर तक लीनियर रहेगी, पर इसका एक डिसएडवांटेज है कि तुम्हें एंकल, एंकल पॉइंट तक कर्व जो होगा वो नॉन लीनियर मिलेगा, यानी कि स्टार्टिंग में कर्व नॉन लीनियर और आगे का कर्व नॉन लीनियर, बीच का कर्व लीनियर, समझ में आ रहा है। तो दो नॉन लीनियर कर्व मिलेंगे तुम्हें एक सिंगल कर्व के अंदर, समझ में आ रही बात है, दो नॉन लीनियर रीजन मिलेंगे। तो ये वाला नॉन लीनियर रीजन है, ये क्या दिखा रहा है, दिस वन शोज सैचुरेशन, और ये जो नॉन लीनियर रीजन है ये आपका जो है इसको हम कहेंगे एंकल पॉइंट वोल्टेज तक। तो ये जब तक यहाँ तक जो तुम ऑपरेट करोगे तो यहाँ तक तुम्हारा कर्व जो होगा नॉन लीनियर रहेगा, और ऐसे केस में तुम्हारी जो रीडिंग आएगी वो क्या होगी, एरर से भरी होगी। समझ में आ रही बात है, क्योंकि देखो मैंने बताया था, कई बार बता चुका हूँ, कोई भी transformer ले लो वो हमेशा लीनियर रीजन में जब ऑपरेट करता है केवल तभी उसकी एक्यूरेट रीडिंग आती है। एक बार कर्व नॉन लीनियर में पहुंच गया तो एरर आना शुरू हो जाएगा। तो ये देखो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, shows the non linear region of the PCT. अब देखो यहाँ पे एक बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ बताता हूँ, इतना इंपॉर्टेंट क्यों है।
एंकल पॉइंट वोल्टेज जो है, एंकल पॉइंट जो है मिल रहा है वो हमें किसमें मिल रहा है, पीसीटी में। तो ये क्या बता रहा है कि देखो, और ये मिल कहाँ रहा है, बिलो रेटेड। देखो ये है रेटेड वैल्यू, यानी कि अगर हम बिलो रेटेड ऑपरेट कर रहे हैं या रेटेड वैल्यू के आसपास ऑपरेट कर रहे हैं तो कर्व उतना लीनियर अभी नहीं हुआ है, नॉन लीनियर रीजन में मौजूद है। तो यही वो रीज़न है that is why PCT produce error during normal scenario. समझ में आ रही बात ये? तो जो हमने हर बार बताया है कि जो हमारे प्रोटेक्शन टाइप सीटी हैं ये अपनी हाई एक्यूरेसी देंगे। हाई एक्यूरेसी कब? जब फॉल्ट होगा। फॉल्ट का मतलब ten to thirty times I rated current जाएगा, उस समय इनकी एक्यूरेसी हाई होगी। और मैंने क्या कहा था, अगर इनको नॉर्मल सिनारियो पर ट्रीट करोगे अभी पीछे पिछले लेक्चर में, तो इनकी जो एक्यूरेसी वो कंप्रोमाइज़ हो जाएगी, यानी कि एरर आने लगेगा। तो ये एरर क्यों आ रहा है? तो ये एरर आ रहा है इस नॉन लीनियर रीजन की वजह से। समझ में आ रही बात ये? ये जो नॉन लीनियर रीजन हमें बिलो रेटेड या क्लोज टू रेटेड वैल्यू पर मिल रहा है। जैसे ही हम रेटेड को पार करते हैं तो देखो मेजरमेंट टाइप नॉन लीनियर हो जाता है और ये एग्जैक्टली लगभग लगभग लीनियर हो जाता है। समझ में आ रही बात ये? क्लियर हो रहा है यहाँ पे? तो इसीलिए अगर हम लोग पीसीटी का इस्तेमाल कर लेंगे मेजरमेंट के लिए तो एरर आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं because of this ankle point region. समझ में आ रही बात है? क्लियर हो रहा है यहाँ पे? तो यहाँ पे ये चीज़ हमने इसको बिल्कुल क्लियर कर लिया। I hope curve से आपको बहुत अच्छे समझ में आ गई। ना अब एक क्वेश्चन और आता है कि सर अगर हम लोग इस कर्व को लीनियर कर दें, ये वाला जो रीजन देख रहे हो ना, इसे लीनियर कर दें, इस वाले को, ये वाला जो नॉन लीनियर रीजन है जिसकी वजह से हम पीसीटी का इस्तेमाल नहीं कर पा रहे थे मेजरमेंट में, अगर हम इसे लीनियर कर दें तो क्या हम लोग पीसीटी का इस्तेमाल दोनों के लिए, मेजरमेंट के लिए और प्रोटेक्शन के लिए कर सकते हैं? तो आंसर है नहीं। देखो क्यों। अगर मान के चलते हैं तुमने एक स्पेशल रिसर्च करके एक बढ़िया सा transformer बना भी लिया जिसकी कर्व आ, कुछ इस तरीके से आती है, एकदम लीनियर कर्व आ रही है, ये वाला कर्व ये तुमने बनाया है अपना रिसर्च करके, नया न्यू न्यू कोर, हमने एक नई कोर डिज़ाइन करी जो कि हमारा ये सोच थी कि दोनों में काम कर जाएगी, क्योंकि ये जो नॉन लीनियर आ रहा था जिसकी वजह से एरर आ रहे थे जब हम पीसीटी का इस्तेमाल कर रहे थे मेजरमेंट के लिए, तो वो चीज़ हमने इसमें हटा दी, ठीक है। तो ये वाला रीजन तो आपने पार कर लिया, तो बहुत ही अच्छी बात है। लेकिन देखो समस्या क्या है, जैसे ही तुम अगर फॉल्ट आया, फॉल्ट बहुत ध्यान से समझना, फॉल्ट तो फॉल्ट आएगा लगभग thirty to forty twenty ten to twenty times of the full load current, rated current. तो मान के चलते हैं हम इस रीजन में ऑपरेट करेंगे, बहुत ध्यान से समझना, जैसे ही इस रीजन में ऑपरेट करोगे तो जो नॉर्मल मेजरमेंट सीटी होता था ये तो हो जाता था सेचुरेट। देखो ये कर्व क्या है, क्या इसका कर्व हो गया ऐसे सेचुरेट, तो ये तो सेचुरेट हो जाता था। सेचुरेट हो जाने से क्या होता था कि एम मीटर बच जाता था तुम्हारा, क्योंकि सेकेंडरी में कोई आउटपुट खास हमें नहीं मिलता था। लेकिन अगर हम ये जो हमने नया बनाया है कोर, इसका इस्तेमाल करेंगे, या कह सकते हो अगर फॉल्ट टाइप या protection type, protection type CT का इस्तेमाल अगर हम लोग मेजरमेंट में करने लगे, तो बहुत ध्यान से समझना, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट, तो हम लीनियर रीजन में आ जाएंगे, क्योंकि ये तो बना ही है कितना भी फॉल्ट कितना भी वो आ जाए ये लीनियर रहेगा उस पोर्शन में। तो ये बना है लीनियर रीजन के लिए फॉल्ट करंट पे। तो यानी कि क्या होगा, ये लीनियर में ऑपरेट करेगा। तो ऐसे केस में पीसीटी से अगर मेजरमेंट करोगे तो पीसीटी क्या करेगा, जो भी आउटपुट आ रहा होगा उसको सेकेंडरी साइड में, इनपुट आ रहा होगा उसको सेकेंडरी साइड में भेज देगा। तो यहाँ पे इनपुट अगर दस गुना हो गया है तो ये पचास एम्पेयर करंट भेज देगा भाई। अगर four hundred is to five का transformer है सीटी, तो यहाँ पे दस गुना फॉल्ट करंट का मतलब पाँच का पचास एम्पेयर ये इन अंदर भेज देगा। और ऐसे केस में क्या होगा, इतना हाई जब फॉल्ट करंट होगा तो पचास एम्पेयर जैसी सेकेंडरी साइड में जाएगा एम मीटर जल जाएगा। तो मेरी बात समझ पा रहे हो, बहुत ही इन डेप्थ कॉन्सेप्ट है जो मैं बता रहा हूँ, ये आपको इतना डिटेल में कहीं कोई नहीं बताएगा। लेकिन ये चीज़ अगर आप समझ गए तो सीटी मतलब मास्टर मास्टरी हासिल कर लोगे, इतना डिटेलिंग हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं। क्लियर हो रहा है यहाँ पे, बात समझ में आ रही है? तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमारा जो भी एम मीटर है वो बचा रहे। तो मेजरमेंट सीटी का काम केवल ये नहीं है कि भाई तुम मेजरमेंट कर रहे हो हाई एक्यूरेसी के साथ, उसका काम ये भी है कि उससे जुड़े हुए जो मेजरमेंट डिवाइसेस हैं वो भी प्रोटेक्ट रहें, उसके संरक्षण में रहें। अगर कोई फॉल्ट करंट आ रहा है तो वो आगे ना जाए। तो मेजरमेंट सीटी के दो काम, एक काम तो ये कि हाई एक्यूरेसी हो, हाई एक्यूरेसी बहुत ध्यान से समझना कर्व से, हाई एक्यूरेसी हो ड्यूरिंग आई रेटेड करंट, जब रेटेड करंट चल रहा हो। और दूसरा काम, जैसे ही रेटेड करंट से फॉल्ट करंट जाए तो प्रोटेक्शन का भी इसका काम है, ये प्रोटेक्ट करे एम मीटर को, एम मीटर या मीटरिंग डिवाइसेस को फ्रॉम फॉल्ट करंट, अगर फॉल्ट आ जाए तो। समझ में आ रहा है? तो अगर तुमने कोई नया कोर बना भी लिया जो बिल्कुल लीनियर है, तो तुमने हाई एक्यूरेसी वाला जो काम था रेटेड में वो तो तुम कर लोगे पीसीटी से, ठीक है, लेकिन ये जो दूसरा वाला काम है जो मेजरमेंट सीटी को करना चाहिए, protection of the connected instruments, वो नहीं हो पाएगा। समझ में आ रही बात है? इसीलिए कभी भी तुम कितना भी रिसर्च कर लो, आप कितना भी अच्छा इंस्ट्रूमेंट बना लो, ये दोनों कामों के लिए यूज़ नहीं कर पाओगे। अब कुछ अलग तुम अगर आइडिया रखते हो तो मेरे को बताना, अगर इन दोनों को कैसे ला सकते हो। समझ में आ रही बात ये? तो यहाँ से मैंने आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन दिया है, इसको अपने नोट्स में जहाँ पे बना रहे हो उसको नोट कर लो। मैं हमेशा कहता हूँ कॉपी पेन लेके बैठो कि मेजरमेंट साइड सीटी के दो काम हैं, एक और दो। एक तो हाई एक्यूरेसी रेटेड करंट पे, दूसरा प्रोटेक्शन किसका, मीटरिंग इंस्ट्रूमेंट, यानी जो भी इंस्ट्रूमेंट उससे जुड़े हों उसके प्रोटेक्शन की भी जिम्मेदारी भाई तुम्हारी है। क्लियर हो गया यहाँ पे? तो ये चीज़ समझ में आ गई होगी। नाउ अगर हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पे इस पर्टिकुलर, देखो M C T measurement C T जो है वो लीनियर रहेगा till 1.25 times of the rated current, जब तक कि 1.25 टाइम्स तक 125% तक रेटेड करंट नहीं बढ़ती तब तक लीनियर है, ठीक है, उस रीजन में लीनियर रहेगा। अब लीनियर है तो इसका मतलब क्या होगा, हाई एक्यूरेसी, हाई एक्यूरेसी देगा। और जैसे ही 1.25 C T I rated से ज़्यादा होगा एम सी टी सेचुरेट्स। तो देखो यहाँ से जैसे ही आगे बढ़े तो ये हम मान के चल सकते हैं लगभग यहाँ पे कहीं होगा 1.25 आई रेटेड, तो जैसे ही होगा देखो इससे कर्व सेचुरेट हो गया। तो इस पर्टिकुलर पोर्शन में, ये पोर्शन कब आएगा, ये during fault, during fault, during fault, और फॉल्ट के समय में इस पोर्शन में क्या होगा, जो सेकेंडरी साइड होगी उस पर कुछ खास आउटपुट हमें नहीं मिलेगा और ऐसे केस में एम मीटर हमारा बच जाएगा, एम मीटर प्रोटेक्ट हो जाएगा।
समझ में आ रही बात ये। वहीं पे अगर पीसीटी की बात करें तो यहाँ पे आता है एक तो एंकल पॉइंट वोल्टेज, ये इसके बारे में आपको नेट पे बहुत कम मिलेगा, बहुत कम लोगों ने समझाया है। दूसरा है नी पॉइंट वोल्टेज, ये तो सबको पता है, वो पॉइंट जिसके बाद आफ्टर विच पीसीटी सैचुरेट, मतलब तुमने प्रोटेक्शन टाइप सीटी जो लिया है उसमें कोर अच्छी डाली है, मानते हैं चलो ठीक है तुमने यार पैसा खर्च किया है, पर भैया ऐसी भी कोर तुमने नहीं बना दी है जो आइडियल है, मतलब जो कभी सैचुरेट ही ना करेगी। तो समझ में आ रहा है। तो नी पॉइंट वोल्टेज क्या होता है कि जिस पॉइंट के बाद ये भी सैचुरेट कर जाएगा। तो पीसीटी की भी एक सीमा है कि मतलब इतना फॉल्ट करंट होगा तब तक तो सही है, इससे ज़्यादा जाएगा तो भाई ये सैचुरेट हो जाएगा ना। ये भी ज़रूरी है क्योंकि वरना रिले विले जो तुमने लगा रखी हैं वो जल जाएंगी। तो रिले क्या है, ज़्यादा वोल्टेज बर्दाश्त कर लेती है as compare to the ammeter, मान के चलते हैं मेजरमेंट टाइम, लेकिन रिले की भी सीमा है, अगर एक लेवल पार करोगे तो इसलिए इसको भी सैचुरेट होना ज़रूरी है। तो I hope समझ में आ गया होगा ये। ना दो तीन चीज़ें और बता देता हूँ मैं इसी कर्व के बारे में बहुत डिटेल में। यहाँ पे मैंने देखो दो रीजन मार्क करें, एक रीजन है ये ग्रीन वाला, ये दिखा रहा है नॉर्मल सिनारियो, और एक रीजन है ये रेड वाला जो दिखा रहा है फॉल्ट का टाइम, फॉल्ट के टाइम में, ठीक है, दंगे हो रखे हैं इस समय। अब देखो इसको बड़े ध्यान से, तो देखो पीसीटी, पीसीटी क्या है, नॉन लीनियर है ड्यूरिंग दिस नॉर्मल पीरियड, तो यानी कि नॉन लीनियर है, इसका मतलब क्या होगा, एरर आ जाएगा। ध्यान रखना सीटी हो या पीटी हो, मैंने तुम्हें बताया था अगर इनके अंदर नॉन लीनियर रीजन में अगर ये ऑपरेट करेंगे तो they will generate error in output. तो जो भी काम चाहे मेजरमेंट कर रहे होगे चाहे रिले चला रहे हो, दोनों ही केसेस में एरर आएगा, मतलब गलत ट्रिपिंग होगी, गलत मेजरमेंट आएगा। समझ में आ रही बात ये। तो नॉन लीनियर रीजन में जब भी कोई ऑपरेट करेगा हम उसका इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो देखो नॉर्मल सिनारियो में पीसीटी नॉन लीनियर है एंकल पॉइंट की वजह से, और एमसीटी जो है मेजरमेंट है वो लीनियर है, तो इसलिए हम लोग क्या करते हैं नॉर्मल में एमसीटी का इस्तेमाल करते हैं। फॉल्ट के टाइम में आ जाओ तो पीसीटी लीनियर है और एमसीटी नॉन लीनियर है, देख सकते हो this is your MCT non linear, और पीसीटी क्या है लीनियर है, तो इसीलिए हम लोग पीसीटी का इस्तेमाल करते हैं ड्यूरिंग फॉल्ट। ठीक है, समझ में आ गया। अब बात आती है कि ऐसा कौन सा कोर मटेरियल है, तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके जेई लेवल के लिए। तो कोर मटेरियल कौन सा लेंगे, तो कोल्ड रोल्ड सिलिकॉन स्टील, ठीक है, इसका इस्तेमाल करेंगे जब हम प्रोटेक्शन टाइप सीटी बनाएंगे, यानी कि पीसीटी बनाओगे अगर तो कोल्ड रोल्ड सिलिकॉन स्टील लोगे, इसके अंदर हम इसके अंदर जो नी पॉइंट है उसको काफ़ी आगे तक एक्सटेंड कर सकते हैं। समझ में आ रही बात ये। जबकि कोर मटेरियल जो हम लोग एमसीटी के लिए लेंगे वो क्या लेंगे, हाई निकल स्टील। इसका जो नी पॉइंट होता है वो काफ़ी नीचे होता है, नी पॉइंट देख सकते हो, this is your knee point, ये रहा। समझ में आ रहा है बहुत डिटेल में, देखो बिल्कुल कॉमन सेंस है मेरे, मैं कोशिश करता हूँ लेक्चर ऐसे हों कि सब चीज़ें अपने आप आपको समझ में आती रहें, कोई चीज़ ऐसी ना लगे कि यार मतलब मैं पूरा आपको समझ में आना चाहिए कि हाँ स्टोरी ये चल रही है, क्लियर हो रहा है। अगर स्टोरी नहीं समझ में आ रही इतना डिटेल के बाद तो एक बार रिपीट कर लेना लेक्चर, ठीक है, क्लियर हो रहा है। तो मेरा काम ये रहता है कि आपको खुद ही चीज़ें अनफोल्ड होती रहें एंड uh, सारे कॉन्सेप्ट एक दूसरे से लिंकअप हो, ठीक है। तो I hope आपको पसंद आ रहा होगा ये। तो देखो ये पॉइंट जो है, this one, this one is the knee point, knee point for MCT.
ठीक है। और ये जो है this one, this one is the knee point for PCT. तो ऐसा नहीं है कि एमसीटी में नी पॉइंट नहीं है, है नी पॉइंट, एमसीटी में एंकल पॉइंट नहीं एग्जिस्ट करता बस। तो नी पॉइंट यहाँ पर है, तो इसका जो नी पॉइंट होता है, जैसे मान लो कोई पूछ रहे सीटी टाइप, बहुत क्वेश्चन बन सकते हैं इससे अगर अच्छा वाइवा लेने वाला है कोई। मेरे साथ वाइवा लेने बैठोगे तो मैं तो जाने क्या क्या पूछ डालूंगा, ठीक है, क्योंकि यार पढ़ाया भी है। देखो वाइवा लेने का अधिकार, अच्छा वाइवा लेने का अधिकार उसी को है जिसने अच्छा पढ़ाया है। तो मैं अगर क्योंकि इतना इन डेप्थ पढ़ाता हूँ तो मैं पूरा अधिकार रखता हूँ कि यार तुमसे वाइवा में तगड़े क्वेश्चन पूछने का। और मेरा वाइवा इस तरीके से मैं डिज़ाइन करता हूँ कि मैं दस क्वेश्चन पूछूंगा, अगर उनमें से किसी ने दो के भी सही जवाब दे दिए तो मैं मान लूँगा कि दम है यार बच्चे में। तो मेरे जो दस क्वेश्चन होते हैं वो दस क्वेश्चन में से अगर आप दो भी जवाब दे गए तो मेरी नज़र में तुमने कुछ पढ़ा है, समझ में आ रहा है, कुछ है तुम में। तो मेरा यही रहता है, ठीक है, क्लियर हो रहा है। खैर आप लोग तो ऑनलाइन हो ज़्यादातर ऑडियंस मेरी, तो कभी ऐसा पाला पड़ेगा नहीं, लेकिन अगर कभी पड़ेगा तो आपको मैं अच्छे से वाइवा लूँगा क्योंकि पढ़ाया भी है मैंने आपको, ठीक है। खैर आगे चलते हैं। तो कोर मटेरियल समझ में आ रहा होगा, तो हाई निकल स्टील, ये ध्यान रखना भाई, एमसीटी में ये पूछ लिया जाएगा, एमसीटी में कौन सा एलिमेंट यूज़ करेंगे मटेरियल कोर में, तो हाई निकल स्टील, इसमें cold rolled silicon steel. Clear हो गया यहाँ पे। नाउ आगे बात करते हैं कि चलो ठीक है सर, कोर मटेरियल तो हमने डिज़ाइन कर लिया, इस कोर मटेरियल के बेसिस पे क्या कोई ऐसा आ, रेटिंग के अंदर भी हम लोग का कोई पैरामीटर होता है क्या जो ये बताता है कि कितने Overcurrent तक सिस्टम सही काम करेगा? तो यस, वो है over current factor. Over current factor simply ये बताता है कि कितनी टॉलरेंस लेवल है सीटी का अगेंस्ट Overcurrent. मतलब तुम्हारा जो सीटी खरीद के लाए हो वो within a limit error create करेगा, विद इन लिमिट में एरर क्रिएट करेगा certain percentage of over current पे, ठीक है। तो जैसे मान के चलते हैं दो सीटी तुम खरीद के लाए, एक सीटी है कि वो पाँच गुना अगर रेटेड करंट गया, Overcurrent पाँच गुना हो गया रेटेड के, आई रेटेड के, तो ये सीटी सही रिजल्ट देगा। दूसरा है दस गुना अगर रेटेड करंट हो गया तो ये सीटी तब तक सही रिजल्ट देगा, समझ में आ रहा है। तो इसीलिए ये हो गया पाँच गुना, ये हो गया दस गुना, तो इनकी जो रेटिंग होगी Overcurrent फैक्टर से डिसाइड होगी। समझ में आ रही बात है। इसको देखते हैं आगे, अभी और समझते हैं। तो Overcurrent रेटेड फैक्टर जो होता है इसको एनआर से तो एक तो रिप्रेजेंट करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी मैं आने वाले समय में आपको रेटिंग बताऊंगा कि सीटी की जो रेटिंग होती है उसमें क्या क्या मैसेज छुपा हुआ है, वहाँ पे इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो NR is the over current factor, ये दे रखा होता है क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो at rated load and power factor, power factor rated मतलब zero point eight, zero point seven nine कम समथिंग हम लोग रेटेड पावर फैक्टर मान लेते हैं, और रेटेड लोड अगर फ्लो कर रहा है तो ऐसे केस में Overcurrent फैक्टर ये बताता है कि कितने मल्टीपल ऑफ रेटेड करंट, ठीक है, कितने टाइम्स रेटेड करंट जो होगा वो आपका सीटी बर्दाश्त कर सकता है। बर्दाश्त करने का मतलब है कि उसका सीटी का जो एरर क्रिएट होगा वो बिलो उसके डिफाइंड एरर क्लास से होगा। इसका क्या मतलब हो गया, एरर क्लास क्या होती है, फॉर एग्जांपल कोई सीटी खरीद के लाए तो इसकी एरर क्लास है तीन परसेंट, इसका मतलब क्या है कि ये जो सीटी है ये तुम्हारा रेटेड करंट पे रेटेड करंट पे तीन परसेंट के नीचे एरर, तीन परसेंट से कम का एरर भाई साहब ये बना के देगा, मतलब बिलो थ्री परसेंट एरर तुम्हें मिलेगा रीडिंग में। समझ में आ रही है? अब इसका अगर एनआर की वैल्यू, बहुत ध्यान से समझना, इसकी एनआर की वैल्यू चार है, तो इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि अगर तुम्हारा ओवर करंट चार गुना करंट आ गया अगर सर्किट के अंदर किसी भी वजह से रेटेड करंट के फोर टाइम्स आ गया, तो फोर टाइम्स अगर रेटेड करंट आ गया तो ऐसे में ये जो सीटी है ये तुम्हारा तब भी बिलो तीन परसेंट ही एरर देगा। समझ में आ रही? That is the important message. Clear हो गया? समझ में आ गया मेरा स्टेटमेंट? अब एग्जाम्पल अभी आगे चल के समझते हैं, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं तो रेड कलर मैंने यूज़ करा था पीसीटी के लिए भी पीछे बताया था, और ग्रीन कलर यूज़ करा। ये जस्ट मेरा एक विजुअल रिप्रेजेंटेशन है, किसी बुक में या किसी उस जगह पे नहीं है, ठीक है। मैंने थोड़ा सा सिंप्लीफाई करने के लिए रेड और ग्रीन कलर यूज़ करा, ऐसा होता नहीं है, ठीक है। तो पीसीटी की अगर बात कर लें तो पीसीटी के लिए रेड और ग्रीन कलर हमने यूज़ करा है मेजरमेंट टाइप सीटी के लिए, तो एमसीटी। तो देखो यहाँ पे क्या देखा है, जनरली जो रेटिंग होती है पीसीटी की, उनकी जो Overcurrent Factor होता है वो ग्रेटर देन फाइव होता है, और होना भी चाहिए क्योंकि यार हमने प्रोटेक्शन टाइप बनाई इसीलिए है कि वो फॉल्ट में काम करें। तो फॉल्ट जो होता है वो ऑलरेडी दस गुना टेन से टेन टू थर्टी टाइम्स होता है आई रेटेड के, तो इसीलिए इनका जो ओवर रेटेड फैक्टर है वो पाँच से ज़्यादा रखा जाता है, ठीक है। और जो एमसीटी होते हैं मेजरमेंट टाइप, ये ऑपरेट करने के लिए बने होते हैं बिलो फॉल्ट लेवल, तो इसीलिए इनका एनआर जो है वो पाँच से नीचे होता है, ठीक है। क्लियर हो गया यहाँ पे। यानी कि अगर तुम्हारा रेटेड करंट पाँच से इस, पाँच से नीचे रहा तब तक ये जो होंगे एरर ठीक ठाक आपके बिलो परमिसिबल लेवल के नीचे बना के देंगे। क्लियर हो गया यहाँ पे, आई होप समझ में आ रहा होगा। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है, अगर अच्छा एग्जाम दे रहे होगे बार का या कोई बढ़िया जिसमें सीटी के ऊपर क्वेश्चन आएगा, तो ये आ सकता है कि पीसीटी उनका जो Overcurrent Factor है वो पाँच से कम होता है कि ज़्यादा, तो पाँच से ज़्यादा होगा, रीज़न मैंने बता दिया क्योंकि ये फॉल्ट के लिए बने हैं। और एमसीटी इनका जो Overcurrent रेटेड फैक्टर है वो पाँच से कम होता है क्योंकि ये नॉर्मल ऑपरेशन के लिए बने होते हैं, ठीक है। ठीक है ना, इसको थोड़ा सा और डिटेल में समझ लेते हैं, एग्जाम्पल से समझते हैं क्योंकि एग्जाम्पल से हम ज़्यादा अच्छे से देख पाएंगे। ना यहाँ पे क्या दे रखा है, दो हमने सीटी लिए, एक है हमारा पीसीटी, पीसीटी को समझते हैं पहले। अगर पीसीटी की जो Overcurrent रेटिंग फैक्टर है एनआर वो दस दे रखा है, तो इसका क्या मतलब हुआ कि अगर भाई साहब आपके इस पीसीटी के अंदर ओवर करंट जो फ्लो कर रहा है because of surges, lightning, कोई भी वजह हो सकती है, अगर वो लेस देन टेन है, ten times of the rated current, अगर वो लेस देन है आपके ten times of rated current, तो ऐसे में ये जो तुम पीसीटी का इस्तेमाल कर रहे हो ये एक्यूरेसी जनरेट करेगा एज पर इट्स क्लास, ठीक है, समझ में आ रही बात ये। तो पीसीटी की जो क्लास होती है वो एक तीन पाँच होती है। यहाँ पे एक तीन पाँच का मतलब क्या है, एक मतलब हो गया कि less than one percent error, less than one percent error, समझ में आ रही बात ये।
तीन का मतलब क्या है, लेस देन थ्री परसेंट एरर, ठीक है, क्लियर हो रहा है यहाँ पे। पाँच का मतलब लेस देन पाँच परसेंट एरर, ठीक है, समझ में आ रहा है बात ये। तो this is decided by the N R, clear हो गया। अब देखो अगर हम बात करते हैं एम सी टी की, अगर आपने मेजरमेंट टाइप जो सी टी है इसकी अगर मान के चलते हैं ओवर करंट रेटेड फैक्टर जो है वो तीन है, तो अगर भाई साहब आपका एमसीटी कहीं किसी सिस्टम में लगा है और वहाँ पे अगर उसके अंदर ओवर करंट आ गया, सर्ज आ गया, लेकिन वो सर्ज तीन गुना रेटेड करंट से कम है अगर, ठीक है, तो ये सीटी हंसते हंसते उसे बर्दाश्त कर लेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी और इसकी जो एक्यूरेसी होगी एज पर इट्स क्लास होगी। नाउ एमसीटी की जो एक्यूरेसी होती है वो 0.1, 0.5 ऐसे होती है, मतलब पॉइंट्स में, समझ में आ रहा है। तो 0.1 का मतलब ओनली 0.1% एरर, ठीक है। 0.5 का मतलब बिलो, सॉरी बिलो, ये भी यहाँ पे बिलो, बिलो 0.1% एरर, बिलो 0.5% एरर। अब ये चीज़ आगे हम लोग जब एक्यूरेसी क्लास करेंगे तो वहाँ पे इसको डिटेल में चर्चा करेंगे। एक चीज़ समझ लो कि एमसीटी की एक्यूरेसी बहुत ही ज़्यादा हाई होती है कंपेयर टू द पीसीटी, क्योंकि पीसीटी में हमें मेजरमेंट नहीं करना होता, पीसीटी के अंदर हम लोग को कंपेयर करना होता है फॉल्ट के टाइम पे रिले विले में, तो उसमें हमें इतनी हाई एक्यूरेसी की जरूरत नहीं पड़ती, तो इसीलिए इसके अंदर एक परसेंट एरर तक बर्दाश्त हो जाता है, तीन परसेंट पाँच परसेंट एरर तक चलता है, सही है। लेकिन मेजरमेंट में हमें बहुत ही फाइन एक्यूरेसी चाहिए होती है, तो इसीलिए इनकी जो क्लास होती है वो 0.1, 0.5 ऐसे करके बनाई गई है। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। एक और बड़ा इंटरेस्टिंग ऑब्जर्वेशन मैं बता दूं जो अभी आपको समझ में आ जाएगा। अगर कोई तुमसे कहे कि मैं तुम्हें कोई एक सीटी दे दूं, ठीक है, ये सीटी है भाई साहब, ठीक है, अब तुमसे पूछ लूं मैं कि क्या इस सीटी को तुम बता सकते हो कि रेटिंग देख के इसकी कि ये कौन सा सीटी है, ये पीसीटी है कि एमसीटी है, समझ में आ रहा है। तो दो बातें अभी तक जो हमने सीखी वहां से हम ये डिसाइड कर सकते हैं। पहली बात, अगर इसका over current factor less than five है तो ये हंड्रेड परसेंट आपका एमसीटी है, समझ में आ रहा है। और पाँच के अगर ऊपर है, एनआर ग्रेटर देन फाइव है, तो इसका मतलब ये पीसीटी है। तो एक तो ये पहचान हो गई, ठीक है, कई लोगों को पहले ही समझ में आ गया होगा, डिकोड कर लिया होगा। दूसरी पहचान, दूसरी पहचान है एक्यूरेसी क्लास से। अगर तुम्हारा जो तुम तुम्हारे सीटी खरीद के लाए हो, तुम्हें नहीं पता कि ये एमसीटी है कि पीसीटी है, तुम्हें कुछ नहीं पता, लेकिन तुम्हें ये पता है कि इसकी नेम प्लेट पे एक्यूरेसी रेटिंग दे रखी है 0.1, तो अगर पॉइंट्स में दे रखी है 0.1, 0.5 या मैक्सिमम 1, तो ये सारे के सारे पिक्चर के अंदर आ जाते हैं। 0.1 नहीं होगी, 1 तो पीसीटी की होती है, 0.5 ऐसे करके दे रखी है। तो ये एक्यूरेसी अगर क्लास आप यूज़ कर रहे हैं तो आपका जो transformer जो सीटी लेके आए हो वो है एमसीटी। वहीं पे अगर एक्यूरेसी दे रखी है तीन पाँच, ठीक है, समझ में आ रहा है, तो अगर तीन पाँच इस तरीके की हाई एक्यूरेसी क्लास है तो ऐसा जो सीटी है वो क्या है, पीसीटी है। तो ये दो फैक्टर मैं बता दिया हूँ, ये दो बातें याद रखना। कोई भी तुम्हें रेटिंग नेम प्लेट पकड़ा दे तो तुम सीटी पहचान के देख लोगे। ये जो बातें बता रहा हूँ ना, ये जब वाइवा देने जाते हो बार्क वार्क में ना, तो ये सब पूछा जाता है। अगर कभी जेई लेवल का कहीं अच्छी जगह इंटरव्यू देने जाओगे, जैसे अभी बीच में आईआईटी दिल्ली में आया था एक, तो वहाँ पे ये सब चीज़ें पूछी गई कि भैया अच्छा बताओ सीटी है, इस सीटी के अंदर, इस सीटी की नेम प्लेट देख के बता सकते हो कि एमसीटी है कि पीसीटी है, समझ में आ रही? तो ये सारी बातें बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। I hope मज़ा आ रहा होगा ना। अब एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं, लास्ट एग्जाम्पल है, अब तक क्लियर हो गया होगा, नहीं हुआ है तो जो बिल्कुल ही आ, समझ में जिन्हें नहीं आया उनके लिए एक एग्जाम्पल और एक ले लेते हैं, क्योंकि थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स कॉन्सेप्ट है, हालांकि मैंने इसको ईजी करा है। देखते हैं। तो देखो एनआर, अब देखो अगर मान के चलते हैं तो मार्केट से कोई खरीद के लाए transformer सीटी, ठीक है, सीटी खरीद के लाए मेजरमेंट transformer, उस पर लिखा है एन आर सेवन और क्लास दे रखी पाँच परसेंट। तो सबसे पहले देखो एन आर सेवन यानी कि ग्रेटर देन पाँच है और क्लास भी ज़्यादा है, तो ये सिंपली क्या बता रहा है, ये सिंपली बता रहा है कि ये है आपका पीसीटी। एक तो ये पहचान हो गई। दूसरी बात, अब ये जानकारी क्या दे रहा है, ये जानकारी ये दे रहा है कि भाई साहब अगर इस पीसीटी के अंदर ओवर करंट या सर्ज आता है और वो सात गुना कम होता है रेटेड करंट से, सात seven times of the rated current से उसकी वैल्यू कम होती है, तो सेवन या maximum equal to seven times of the rated current, तब तक हमारा जो ये पीसीटी है ये बढ़िया चलेगा और ये जो एरर जनरेट करेगा वो कितना करेगा, बिलो पाँच परसेंट एरर देगा। ठीक है, क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो अगर रेटेड करंट से seven times of rated current अगर फॉल्ट चला गया तब भी हमारा पीसीटी बढ़िया काम करेगा और जो उसकी एक्यूरेसी क्लास हमने आइडेंटिफाई करी हुई है यानी कि पाँच परसेंट मतलब बिलो पाँच परसेंट एरर जनरेट करेगा। अच्छा, अभी क्वेश्चन होगा कि सर अगर टेन टाइम्स आ जाए तो क्या होगा, टेन टाइम्स, तो अगर टेन टाइम्स रेटेड करंट का फॉल्ट आ गया और तुम्हारी रेटिंग है ओवरलोड फैक्टर जो है वो सेवन है, तो ऐसे केस में एरर जो होगा वो हो सकता है तुम्हारा दस परसेंट पंद्रह परसेंट तक चला जाए। मतलब जो क्लास डिफाइन है वो अब मायने नहीं रखेगी। समझ में आ रही बात है? ये भी समझ लो कि अगर अबव आ गया तो फिर क्या होगा, तो ऐसे में एरर बिलो फाइव परसेंट की जगह above five percent error create होने लगेगा। समझ में आ रही बात है? So that is the important thing. Next अगर हम बात कर लेते हैं सेकंड एग्जाम्पल की, अब फिर से तुम सीटी खरीद के लाए, तुम्हें नहीं पता कौन सा सीटी है, लेकिन इसकी नेम प्लेट पे ओवर रेटेड फैक्टर तीन और क्लास दे रखी जीरो पॉइंट फाइव, तो तीन मतलब पाँच से कम है और क्लास भी पॉइंट में है, इसका मतलब this is your M C T, measurement type C T. तो इसका क्या मतलब होता है, इसको समझ लें कि भैया अगर ओवर करंट सर्ज की वजह से अगर आया और उसकी value less than three times of the rated current या मैक्सिमम कंडीशन में equal to three times rated current तक अगर फॉल्ट की वैल्यू हुई तो हमारा एमसीटी बढ़िया काम करेगा और एरर जो जनरेट करेगा वो बिलो पाँच परसेंट यानी कि अपनी क्लास के अकॉर्डिंग चलेगा। ठीक है, लेकिन अगर फॉल्ट करंट पाँच परसेंट आ गई, फाइव टाइम्स आ गई, ठीक है। तो ऐसे केस में ये जो सीटी है जो तुम लेके आए हो, ये एरर तीन परसेंट पाँच परसेंट कितना भी एरर दे सकता है, मतलब अबव एरर जो जनरेट होगा अब अबव जीरो पॉइंट फाइव परसेंट, समझ में आ रहा है। तो अगर एरर बिलो पाँच पॉइंट फाइव परसेंट से कम करना है, जो कि उसकी क्लास है, तो आपको ओवर करंट तीन गुना से कम रखना पड़ेगा। समझ में आ रही है? इस पर्टिकुलर सीटी की बात करें तो आई होप आज का लेक्चर बहुत ही डिटेल्ड था, बहुत टेक्निकल था, लेकिन फिर भी मैं अपने जो कोशिशें हैं उससे आपको सिंप्लीफाई करने के लिए सफल हुआ हूँ उसमें। आपको लेक्चर पसंद आया तो यार ज़रूर करना कमेंट, क्योंकि यार बहुत मेहनत लगती है इन लेक्चर्स को सिंप्लीफाई करने में, बहुत ज़्यादा स्टडी करना पड़ता है, और इसी की वजह से देख रहे हो ना कितने टेक्निकल और इन डेप्थ कॉन्सेप्ट्स हैं। एक तरीका ये होता है जो बहुत सारे चैनल में मैं देखता हूँ कि वो सिंपली फैक्ट्स बता देते, लेकिन आपको समझ में कुछ नहीं आता, तो उसको समझाने के लिए एक्स्ट्रा एफर्ट लगता है। तो अगर आपको पसंद आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट ज़रूर करें, फीलिंग ज़रूर एक्सप्रेस करें, और साथ ही साथ अगर इसकी पीडीएफ चाहिए तो हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर लें। अगर आपको प्रीवियस ईयर के पेपर सॉल्व करने हैं तो भी भैया हमारा ग्रुप है, चल रहा है, साठ रुपये बिल्कुल मिनिमम रखा है, जितने के तुम समोसे खाते हो दो दिन में, उतने के रुपए में तुम पूरे महीने भर का इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। और बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर साठ रुपये ज़्यादा है, तो भाई तो फिर तुमसे नहीं हो पाएगा, साठ रुपये अगर तुम पढ़ाई के लिए नहीं लगा सकते तो रहन दो, मत करो पढ़ाई, फिर कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। तो थोड़ा इन्वेस्टमेंट आपको करना चाहिए अगर आपको क्वालिटी मिल रही है। अगर मैं यार देख ही सकते हो हफ्ते में तीन वीडियो करीब मैं डालता हूँ, तो और क्या लोगे साठ रुपये में, बच्चे की जान थोड़ी लोगे, ठीक है। तो आई होप आपको लेक्चर पसंद आया होगा, लाइक कर सकते हैं, और अगर पसंद आया तो लोगों को बताएं इसके बारे में, इतना डिटेल चीज़ें चल रही हैं, जिनको भी डाउट है उनकी मदद करें। Thank you.